Hello everyone, welcome to my channel. ये देखिए, मैं Karwachouth Special Thalposh बनाकर लाई हूँ। बहुत ही सुंदर थालपोश बना है। आप इसे बड़े आराम से बना सकते हैं। अगर आपको मेरी ये ये थालपोश आपको थोड़ा सा भी अच्छा लगा हो तो कमेंट करके ज़रूर बताइए। लाइक एंड शेयर ज़रूर कर दीजिए। मैंने ये जो कलियाँ हैं, सिक्सटीन कलियाँ बनाई हैं। अगर आप मेरे चैनल को फर्स्ट टाइम देख रहे हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिए। चलिए वीडियो बनानी स्टार्ट करते हैं। ये मैं टू कलर से बना रही हूँ। ये मैंने हॉबी इंडिया गंगा का थ्रेड लिया है। इसका लोट नंबर टू है, शेड नंबर ट्वेंटी, और ये सीज़र है। और ये मैंने two point five M M M का क्रोशिया हुक लिया है। चलिए वीडियो बनानी स्टार्ट करते हैं। रिंग बनाएंगे, यहाँ से थ्रेड को ऐसे निकालेंगे, चेन चेन डालेंगे, इसकी नोक है इसको अपने साइड रखेंगे और इसके अंदर ऐसे थ्रेड निकालेंगे, दो का एक करेंगे, ऐसे थ्रेड निकालेंगे, दो का एक करेंगे, सिंगल क्रोशिया बनाएंगे। एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, हमने आठ सिंगल क्रोशिया बना लिए। इसको टाइट कर देंगे। फर्स्ट वाली चेन से ऐसे क्रोशिया हुक निकालेंगे, स्लिप नॉट लगा देंगे, यहाँ से इसको टाइट कर देंगे थ्रेड को। अब एक दो तीन चार चेन डालेंगे और ये साथ वाले डब-, चेन में डबल क्रोशिया बनाएंगे, फिर एक चेन, फिर इसी में ही उसी के साथ हम एक और डबल क्रोशिया बनाएंगे, फिर एक चेन बनाएंगे, फिर ये नेक्स्ट वाली चेन में यहाँ डबल क्रोशिया, फिर एक चेन, फिर इसी के अंदर एक और डबल क्रोशिया बनाएंगे, फिर एक चेन बनाएंगे, फिर ये नेक्स्ट वाली चेन नज़र आ रही है उसके अंदर डबल क्रोशिया, फिर एक चेन, फिर उसी में एक और डबल क्रोशिया बनाएंगे, एक चेन और एक डबल क्रोशिया, एक में ही हमने दो डबल क्रोशिया बनाए हैं। ऐसे ये राउंड यहाँ तक कंप्लीट करेंगे। यह ऐसे कंप्लीट हो गया।
ऐसे बनाया। अब यहाँ वन चेन डालेंगे और वन टू थर्ड वाली चेन में इसे
इसे स्लिप स्टिच से ज्वाइंट कर देंगे।
यहाँ पर हमने ये यहाँ पर एट सिंगल क्रोशिया था और यहाँ सिक्सटीन डबल क्रोशिया बन गया। अब one two three four five six chain डालेंगे। डबल क्रोशिया है, इसके ऊपर जो चेन है इसमें
डबल क्रोशिया के ऊपर डबल क्रोशिया बनाएंगे।
फिर एक दो तीन चेन डालेंगे और फिर ये नेक्स्ट
इसके ऊपर ये जो डबल क्रोशिया है, डबल क्रोशिया के ऊपर डबल क्रोशिया बनाएंगे।
फिर एक दो तीन चेन डालेंगे और ये नेक्स्ट वाले डबल क्रोशिया के ऊपर डबल क्रोशिया बनाएंगे। फिर एक दो तीन चेन, फिर ये जो डबल क्रोशिया है इसके ऊपर डबल क्रोशिया के ऊपर डबल क्रोशिया बनाएंगे।
फिर एक दो तीन चेन,
ये जो साथ वाला डबल क्रोशिया है ये डबल चेन के अंदर चेन, इस चेन में डबल क्रोशिया बनाएंगे। फिर एक दो तीन चेन, फिर ये नेक्स्ट वाला डबल क्रोशिया है इसके ऊपर
चेन में डबल क्रोशिया बनाएंगे।
ऐसे ही तीन तीन चेन डालते हुए और सब में डबल क्रोशिया के ऊपर डबल क्रोशिया बनाते जाएंगे। ये राउंड ऐसे ही कंप्लीट कर लेंगे। राउंड कंप्लीट हो गया। अब यहाँ वन टू थ्री चेन डालेंगे और यहाँ
एक दो तीन
वाले चेन में इसे स्लिप स्टिच से ज्वाइंट कर देंगे। वन टू
थ्री चेन डालेंगे।
स्पेस में डबल क्रोशिया बनाएंगे। फिर इसी में एक और डबल क्रोशिया, ये तीन डबल क्रोशिया बन गए।
फिर एक दो चेन डालेंगे और ये नेक्स्ट वाले
डबल क्रोशिया के ऊपर डबल क्रोशिया बनाएंगे। फिर इसमें एक और डबल क्रोशिया, फिर इसी के अंदर एक और डबल क्रोशिया बनाएंगे। फिर एक दो चेन डालेंगे।
नेक्स्ट वाले में डबल क्रोशिया के ऊपर डबल
डबल क्रोशिया बनाएंगे। फिर इसी में एक और डबल क्रोशिया, फिर इसी स्पेस में एक और डबल क्रोशिया बनाएंगे।
एक ही स्पेस में तीन डबल क्रोशिया और दो चेन।
फिर ये नेक्स्ट वाले में इसमें भी तीन डबल क्रोशिया बनाएंगे, दो तीन, ऐसे ही बनाते हुए ये राउंड कंप्लीट कर लेंगे।
ये हमने दो चेन डाली। अब ये वन टू थ्री थर्ड वाली चेन में स्लिप स्टिच से ज्वाइंट कर देंगे।
ये राउंड कंप्लीट कर लिया। अब नेक्स्ट राउंड में
ये हम नेक्स्ट वाले डबल क्रोशिया के ऊपर सिंगल क्रोशिया करेंगे।
फिर एक दो तीन चेन डालेंगे,
फिर ये नेक्स्ट वाले डबल क्रोशिया के ऊपर यहाँ डबल क्रोशिया बनाएंगे। फिर ये स्पेस में डबल क्रोशिया बनाएंगे। पहले हमने यहाँ तीन डबल क्रोशिया बनाए हैं, इसमें फोर डबल क्रोशिया बनाएंगे। ये थ्री की चेन काउंट करेंगे तो ये फोर हो जाएंगे।
फिर एक दो चेन, फिर ये इसको स्किप करेंगे,
ये नेक्स्ट वाले में डबल क्रोशिया बनाएंगे।
फिर यहाँ नेक्स्ट वाले में डबल क्रोशिया, फिर इसके अंदर स्पेस में दो डबल क्रोशिया बनाएंगे, एक, फिर इसी के अंदर एक और दो, ये चार डबल क्रोशिया बन गए। फिर यहाँ एक दो चेन डालेंगे, फिर इसको स्किप करेंगे, ये नेक्स्ट वाले में डबल क्रोशिया, एक दो, इसके अंदर दो, ये तीन हो गए। फिर इसी में एक और डालेंगे, ये चार डबल क्रोशिया और दो चेन, ऐसे ही बनाते हुए ये राउंड भी कंप्लीट कर लेंगे। अब इसमें हॉल में भी, इस स्पेस में भी दो डबल क्रोशिया बनाएंगे, ये चार डबल क्रोशिया बन गए। अब एक दो चेन डालेंगे, ये वन टू थ्री थर्ड वाले चेन में स्लिप स्टिच से जॉइंट कर देंगे। स्लिप
नेक्स्ट वाले में स्लिप स्टिच करेंगे, फर्स्ट छोड़ के सेकंड वाले में चेन बनाएंगे।
नेक्स्ट रो बनाएंगे,
फर्स्ट वाला स्किप करेंगे और सेकंड वाले में बनाएंगे। वन टू थ्री चेन डालेंगे। फिर नेक्स्ट वाले में डबल क्रोशिया बनाएंगे,
उसके ऊपर डबल क्रोशिया बनाएंगे। फिर ये जो है डबल क्रोशिया, इसके ऊपर डबल क्रोशिया, फिर यहाँ एक डबल क्रोशिया इस स्पेस में, इस स्पेस में हम दो दो डबल क्रोशिया बनाते जाएंगे, या तीन या चार। अब यहाँ पाँच पाँच डबल क्रोशिया बनाएंगे, फिर एक दो का स्पेस देंगे, यहाँ नहीं बनाएंगे, इससे नेक्स्ट वाले में डबल क्रोशिया बनाएंगे, एक दो तीन, दो इसके अंदर इस स्पेस में दो बनाएंगे, चार पाँच, फिर एक दो चेन
स्किप करेंगे। नेक्स्ट वाले डबल क्रोशिया के ऊपर डबल क्रोशिया बनाएंगे। वन टू थ्री,
इस स्पेस में दो बनाएंगे, फोर फाइव।
फिर वन टू चेन, इसको स्किप करेंगे, इसके ऊपर
डबल क्रोशिया बनाएंगे, फिर ये नेक्स्ट वाले में डबल क्रोशिया, फिर ये स्पेस में डबल क्रोशिया, फिर एक और डबल क्रोशिया,
दो डबल क्रोशिया बनाएंगे। ऐसे ही इसमें हमने थ्री डबल क्रोशिया बनाया है और यहाँ फोर, यहाँ फाइव और नेक्स्ट राउंड में सिक्स, फिर सेवन, फिर
फिर एट, एट तक बना के इसे कंप्लीट कर लेंगे। ये मैंने एट राउंड बना लिए हैं।
एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, आठ राउंड बनाए हैं। One two three four five six seven eight. अब हम यहाँ से वन टू थर्ड वाली चेन में स्लिप स्टिच से ज्वाइंट कर देंगे।
यहाँ एक,
दो तीन चार पाँच चेन डालेंगे, इसमें एक और दो स्किप करेंगे, थर्ड वाले में सिंगल क्रोशिया बनाएंगे, फिर एक दो तीन चार पाँच चेन डालेंगे, फिर एक और दो स्किप करके यहाँ पर सिंगल क्रोशिया बनाएंगे, फिर एक दो तीन चार पाँच चेन डालेंगे, एक और दो स्किप करेंगे और यहाँ सिंगल क्रोशिया बनाएंगे, फिर one two three four five chain डालेंगे, वन और टू स्किप करके थर्ड वाले में सिंगल क्रोशिया बनाएंगे। ऐसे ही बनाते हुए ये राउंड कंप्लीट कर लेंगे। अब यहाँ पर इसे स्लिप स्टिच से ज्वाइंट कर देंगे।